हेलो दोस्तों, क्या आप भी प्रो प्लेयर बनना चाहते हैं? तो आपको उसके लिए जो फर्स टैप है आपको कुछ प्रो सेटिंग्स करनी होगी बाइ डिफॉल्ट जो सेटिंग्स होती है, उसको चेंज करना होगा कुछ players क्या करते हैं by default settings के साथ ही खेलते हैं या change करते हैं बट अच्छी तरीके से change नहीं कर पाते हैं और अगर आप अच्छे तरीके से settings करते हैं कुछ pro settings हमें आपको बताएंगे जो कि आपको pro बनने में बहुत ज़ादा helpful होगी तो अगर आप channel के उपर नहीं हैं और अगर आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए क्योंकि ऐसी शांदार videos आपको हमेरे channel के उपर मिलने वाली हैं तो शुरू करते हैं तो हम यहाँ पर आजाते हैं सबसे पहले settings पे settings पे हम आपको कुछ basic settings यहाँ पर बताने वाले हैं जो कि हमें change करनी हैं तो by default आपका peak and fire का जो button है वो disable रहता है तो आप इसे enable कर लीजिए मैं यहाँ पे mark कर देता हूँ brush के साथ तो देखिए यह वाला आपको enable कर लेना है और इसके साथ ही आपको यहाँ पे एक और जो change करना है वो यहाँ पे यह है आपको peak and scope peak and open scope आपको हमेशा enable रखना है क्योंकि peak and fire ही हमें करनी होती है अगर आपको pro player बनना है ठीक है तो जो next setting है वो हमें आपको बताने वाले हैं और अगर आप four finger player हैं तो display जो left side fire button है उसे हम always on रखें और अगर आप two finger player हैं तो scope on पे ही जो left side का आपका fire button है उसे तब भी enable करें अदरवाइस आपको जो moment करोगे तो आपको problem हो सकती है तो यह थी जो left side button की setting थी और यहाँ पे जाइरो को हमेशा on रखें अगर आप pro player बनना चाहते हैं तो आपने देखो जो भी सारे pro players होते हैं उनके जाइरो सकोप हमेशा on होते हैं यह settings आपको pro बनने में बहुत जादा helpful रहती है और यहाँ पे नीचे जाएक आपको एक और setting मिलेगी quick items quick items को close कर दें ठीक है और इसके बाद next setting है pick up आपको directly pick up पे जाना आप देख सकते हैं यह settings करनी बहुत ज़रूरी है pick up की ठीक है दूस्तों तो यहाँ पे मैं आपको देखी यहाँ पे जो assault rifle की automatic ammo आपको कितनी उठानी है यहाँ पे लिखा है 220 by default रहती है तो 220 से हमारा काम नहीं मता तो यहाँ पे हमें 300 कर लेना है तो क्या होता है automatic जब हमारा character 220 ammo उठा लेगा उसके बाद वो ammo उठाना बंद कर देता है तो हमें फिर by default उठानी पड़ती है tap tap करके बट हमें ऐसा नहीं करना है तो इसके रिए हमें क्या करना है यहाँ पे ammo को 300 कर देना है ठीक है 300 ammo बहुत होती है तो यहाँ पे 300 कर दीजिए ताक कि हमें बारबर उठानी की ज़रूरत नहीं पड़े क्योंकि एक एम से में रश वरश करना होता है तो अगर ammo ammo खत्म होगी या फिर हमें गाड़ी बाड़ी पे कर वर फायर करना होता तो बहुत जातर ammo वेस्ट हो जाती है और M16 पे भी 300 कर लीजिए तो यह सारी 300 कर लीजिए आपको इससे जादा नहीं करनी है 300 के आसपास रख लीजिए 220 थोड़ी चीक हम रहती है तो 300 के आसपास यह रख लीजिए सारी की सारी स्कारल और M4 की भी तो अटमेटिकल आप इनमें से कोई भी गन उठाएंगे तो अटमेटिकली 5 की M.O. आपकी हो जाएंगी फुल्फिल हो जाएंगी ठीक है और गोरोजा गोरोजा इसकी रहने दीजिए क्योंकि जो गन से हमें ड्रॉप में मिलेंगी तो हमारे पास इसमें 7 की M.O. यूज होती है तो हमारे पास अल्रीड यूज रहेंगे और मैट किट हमेशा 3 रख लें बाइडिफोल 2 रथे 3 मैट किट हमेशा रखें और फर्स्टेट किट यहां पे 3 है तो 3 ही रहने दीजिए काफी रहती है बैंड सन काफी एनर्जी जिन्क 5 काफी होते हैं पेंकिलर 3 और यहां पर तीन रहती है और अब आती है बारी फ्रेगरेड कि आपने देखा होगा हमारे ग्लीफोल जो फ्रेगरेड है वह अत्वाटोमेटिकली नहीं उठाता तो हमें क्या करना है इनको उठा लेना है फ्रैक ग्रेनेट यानि जो फटते हैं जिने हम बोलते हैं बॉम्ब तो यह हमेशा अपने पास चार रख लें क्योंकि आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और तीन स्मोक आपके पास होने चीए और तीन ही मॉली ले ले कि मॉली की ज़रूरत बहुत ज़रूरत पड़ते हैं अगर आप पूरे स्क्वार के अपर फैंकों के तो उनकी आधी की आधी हैल्थ उसी टाइम डाउन हो जाएगी और स्टन ग्रेनेट की हम इतनी ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि हम इसे यूज़ी नहीं करते हैं बट अ तो ये कुछ सैटिंग्स थी प्रो सैटिंग जो की प्रो प्लेयर हमेश्चा करके रखते हैं जेकि गेम पे बहुत जादा हैल्फुल रहती है तो अगर आपने अभी तक ये सैटिंग्स नहीं किया तो कर लीजिए अगर आपने अलड़ी कर रखे तो मुझे कमेंट करके जर बाइ वार घाह सॉ हो झाल और कि जो हो एक्यम का हुग स्टर्शáticas टॉड़्याurun